जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बिल्कुल ठीक और स्वस्थ होंगे। तो मैं रोहित कुमार एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपके अपने प्रिय channel science with Rohit sir के साथ। तो आप सभी बच्चे मेरे साथ जुड़े हो, यही मेरा सौभाग्य है बेटा। तो आप सभी बच्चे यदि इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन के बटन को दबाएंगे। आज के सेशन में हम क्या करने वाले हैं, आज के सेशन में हम केमिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 pyq को करने वाले हैं, जो सभी जनरल कंपटीशन के अंदर बार बार रिपीट किए जाते हैं। और NDA और cds वाले खास तौर पर सुन लो, आपके लिए तो बेटा ये रामबाण है, क्योंकि आप ही के एग्जाम का ये पूछा गया pyq क्वेश्चन है। तो चलिए बिना देरी किए, बिना समय गवाए हम स्टार्ट कर देते हैं अपने इस टॉपिक को। बट टॉपिक पर जाने से पहले एक छोटी सी मोटिवेशनल लाइन हो जाए बेटा। जिस मेहनत से तू आज भाग रहा है वही कल तुझे सफलता दिलाएगी। झोंक दे खुद को इस आग में, यही आग तुझे हीरा बनाएगी। तो याद रखना, मेहनत आज आपको करना है तो इसका फल आपको कुछ दिनों के बाद जरूर मिलेगा, क्योंकि आपको पता है ना, जो जितना तपता है वही सूर्य बनकर निकलता है। यदि आपको सूरज के जैसे चमकना है तो आपको तपना पड़ेगा, आग में अपने आप को झोंकना पड़ेगा, तब जाकर के आप सूरज के जैसे चमक सकते हो। ठीक है, तो चलिए इसी उम्मीद के साथ आज हम सबसे पहला प्रश्न आपके सामने, ये देखो भाई ध्यान से, अब ऐसा इस क्वेश्चन का आंसर देखो तुरंत फटाफट, विद इन वन और टू सेकेंड में आपको इसका आंसर देना है। ठीक है, क्या है क्वेश्चन देखो और पढ़ो, तुरंत इसका आंसर लगा दो। टंगस्टन तत्व का प्रतीक क्या है? Option A T A, option B है डब्ल्यू, ऑप्शन सी है टाइटेनियम। तो टंगस्टन जो है उसका सिंबल है डब्ल्यू, ये टंगस्टन का सिंबल है, डब्ल्यू टंगस्टन का सिंबल है, याद रखना। ये टंगस्टन क्या होता है, तो आपने देखा होगा आपके घरों में जो बल्ब होता है, आपके सभी के घरों में लगभग बल्ब होगा बेटा। तो जो हमारे घरों में बल्ब होता है उस बल्ब के अंदर कुछ इस तरीके से फिलामेंट आप लोग जो देखते हो, इस फिलामेंट के अंदर इसको हम बोलते हैं फिलामेंट। इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है फिलामेंट। तो इस फिलामेंट के अंदर जिसका प्रयोग किया जाता है वो है टंगस्टन। और इस टंगस्टन का याद रखना बेटा, इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ही हाई होता है, बहुत ही ज्यादा होता है, लगभग 3415 डिग्री सेल्सियस इसका गलनांक होता है। इसीलिए हम इसको बल्ब के अंदर लगाते हैं ताकि आसानी से ना पिघले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखो और क्वेश्चन को देखते हुए उसे उड़ा देना एकदम। क्वेश्चन कहता है कि क्षार धातुओं का गलनांक अपेक्षाकृत कम होता है, निम्नलिखित क्षार धातुओं में किसका गलनांक अधिकतम होना अपेक्षित है?
इसमें से किसका गलनांक अधिकतम होना अपेक्षित है? The melting point of the alkali metal is relatively low. Which of the following alkali metal is expected to have the highest melting point? Expected to have the, इनमें से किसका मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होगा? तो बेटा यदि आपने कभी पीरियोडिक टेबल, पीरियोडिक टेबल की प्रॉपर्टीज को पढ़ी होगी तो पीरियोडिक टेबल की प्रॉपर्टीज में जो सबसे पहले हमारे एस ब्लॉक के अंदर आते हैं, एस ब्लॉक, और इस ब्लैक, इस एस ब्लॉक में जो सबसे पहला हमारा सीरीज आता है जिसको हम बोलते हैं एल्केलाई मेटल, जिसको बोला जाता है एल्केलाई मेटल। एल्केलाई मेटल का मतलब होता है क्षारीय धातु, इसको बोलते हैं क्षारीय धातु। और इस क्षारीय धातु में आप लोगों ने देखा होगा हेलीना का रब से फरियाद, हेलीना का रब से फरियाद। तो बेटा आपने lithium sodium potassium, lithium sodium potassium और रुबिडियम, तो ऑप्शन में देखो lithium sodium potassium and rubidium. But याद रखना पीरियोडिक टेबल में ऊपर से जब हम नीचे की तरफ बढ़ते हैं तो मेल्टिंग पॉइंट और याद रख लेना बॉइलिंग पॉइंट, ये दोनों का दोनों डिक्रीज होता है। पीरियोडिक टेबल में up to down, up to down आने पर याद रखना किसी भी एलिमेंट का मेल्टिंग पॉइंट और उसका बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज होता है। यदि हम क्षारीय धातु की बात करें तो, तो कह रहा है कि इनमें से किसका सबसे अधिकतम होगा, तो भैया सबसे अधिकतम किसका होगा, जो सबसे ऊपर होगा, और सबसे ऊपर कौन सा है, लिथियम। तो इसका सही आंसर है लिथियम। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ जाते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन नंबर थ्री, सिरका का मुख्य घटक क्या है? सिरका किससे बनाया जाता है? तो सिरका जो बनाया जाता है वो एसिटिक एसिड से बनाया जाता है। किससे? एसिटिक एसिड से। दोबारा सुन लो, सिरका is obtained from the acetic acid. होता क्या है, जब एसिटिक एसिड को पांच से आठ परसेंट सॉल्यूशन में मिला दिया जाता है, एसिटिक एसिड का five to eight percent solution is called, is called vinegar. इसी को बोला जाता है विनेगर, इसी को बोलते हैं सिरका। तो हमारा राइट आंसर होगा एसिटिक एसिड। क्या होगा बेटा? Acetic acid. नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, श्वेत फास्फोरस अंधेरे कमरे में किस कारण से दीप्त होता है? ये कहता है कि फास्फोरस दो आप लोगों ने पढ़ा होगा, रेड फास्फोरस एक व्हाइट फास्फोरस। हम सभी बच्चों को पता है कि व्हाइट फास्फोरस जो होता है उसका इग्निशन टेम्परेचर बहुत ही कम होता है, बड़ी आसानी से वो जलना प्रारंभ कर देता है, ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आते ही ये आसानी से जलना प्रारंभ कर देता है। तो एक बात याद रख लेंगे बेटा कि जो व्हाइट फास्फोरस होता है, कौन सा, ये फास्फोरस है, लेकिन कौन सा फास्फोरस मैं कह रहा हूं, ये व्हाइट फास्फोरस है। जो व्हाइट फास्फोरस है इसका इग्निशन टेम्परेचर, इसका ज्वलन ताप, इसका ज्वलन ताप बहुत कम होता है। कमरे के तापमान पर यह जलना प्रारंभ कर देता है, लगभग 27 डिग्री सेल्सियस पर यह जलना प्रारंभ कर देता है। अब यदि ये जल रहा है तो आपको पता है कि कोई भी एलिमेंट बिना ऑक्सीजन के उपस्थिति में नहीं जल सकता।
और इस फास्फोरस को जब ऑक्सीजन मिल जाता है तब इस फास्फोरस का ऑक्सीडेशन हो जाता है, इस फास्फोरस का ऑक्सीडेशन हो जाता है और इसके ऑक्सीडेशन के कारण से वो जलना चालू कर देता है। लेकिन याद रखना, ये ऑक्सीडेशन बहुत ही फास्ट नहीं होती है, ये ऑक्सीडेशन बहुत ही स्लो होती है, जिसके कारण अंधेरे कमरे में फास्फोरस हमें जलता हुआ प्रतीत होता है। तो ऑप्शन है अक्रिस्टलीय विलक्षण के होने के कारण, बिल्कुल गलत। मंद ऑक्सीकरण, ये बिल्कुल सही है। मंद का मतलब है स्लो ऑक्सीडेशन, स्लो ऑक्सीडेशन के होने के कारण से ये हमें अंधेरे कमरे में भी चमकता हुआ या जलता हुआ प्रतीत होता है। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही है बेटा? बी। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी बच्चों को चीजें अच्छे तरीके से समझ में आ रही होगी। इन pyq को लगाना बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है। दूसरी यदि मैं इसके अलावा एक और बात करूं तो याद रखना बच्चे, आप इस चैनल पे यदि कोई भी चीज सीखते हो या कोई आपको डाउट होता है, कोई भी आपको डाउट हो रहा है, चाहे आप NDA के स्टूडेंट हो, चाहे आप नेवी के स्टूडेंट हो, चाहे आप कोस्ट गार्ड के स्टूडेंट हो, चाहे आप एयरफोर्स के स्टूडेंट हो, आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से यदि कोई भी डाउट है तो आप जरा सा भी ना हिचकिचाएं, आप तुरंत, आप तुरंत मेरे नंबर पर व्हाट्सएप करें। नंबर मैं आप लोगों को बता देता हूं, nine seven one six double one nine eight one three. इस पर अपने क्वेश्चन को व्हाट्सएप करेंगे, तुरंत आपको इसका रिप्लाई मिल जाएगा। कुछ घंटों में या कुछ मिनटों में आपको उसका रिप्लाई मिल जाएगा कि आपका क्या आंसर होने वाला है। तो nine seven one six double one nine eight one three, इसको सही बच्चे नोट कर लेंगे। और मेरे टेलीग्राम चैनल से भी सभी बच्चे जुड़ जाएंगे। चीजों को अपडेट रहने के लिए, चीजों से अपडेट रहने के लिए टेलीग्राम चैनल से आप सभी बच्चे जुड़ जाएंगे। क्या है टेलीग्राम चैनल हमारा? तो टेलीग्राम चैनल का नाम है science brain Rohit Kumar, science brain Rohit Kumar, science brain Rohit Kumar, ये मेरे टेलीग्राम का चैनल है, वहां पर जुड़ जाएंगे सही बच्चे, तो वहां पर इसकी पीडीएफ वगैरह भी आपको मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन क्या है? Question number five, boric acid. Boric अम्ल को बोरिक अम्ल क्यों, क्यों कहते हैं? तो याद रखना, बोरिक एसिड इसका अणु जल निर्मुक्त करने वाले प्रोटॉन से OH लेता है, OH नेगेटिव लेता है। तो its molecules take OH negative from the proton releasing water. This is the right answer. ये कहता है कि बोरिक एसिड को बोरिक एसिड इसलिए बोला जाता है क्योंकि boric acid OH negative ions gain करता है वाटर से जब उसमें से रिलीज होता है प्रोटॉन। तो option A will be the right answer. Next question number six थे, निम्नलिखित अभिक्रिया पर विचार कीजिए। यहाँ तो कोई अभिक्रिया ही नहीं दी गई है। एक्चुअली में यह अभिक्रिया इस तरीके से होगी, ये कार्बन मोनोऑक्साइड और प्लस में ये हाइड्रोजन। तो कार्बन मोनोऑक्साइड जब हाइड्रोजन से रिएक्ट करता है तब यहाँ पर एक गैस बनती है, that is called water gas. इसको वाटर गैस बोलते हैं। इसको क्या बोला जाता है? वाटर गैस, या इसी को बोला जाता है, इसी को हम बोल देते हैं भाप अंगार गैस हिंदी में, भाप अंगार अंगार गैस। इसी को हम भाप अंगार गैस के भी नाम से बुलाते हैं। किस नाम से बुलाते हैं बेटा? भाप अंगार गैस के नाम से, भाप अंगार गैस के नाम से। तो अब देखते हैं यहाँ पर ऑप्शन में क्या है। नेचुरल गैस, नेचुरल गैस तो सी एच फोर मीथेन को बोला जाता है। वेपर गैस, वेपर गैस किसको बोलते हैं बेटा? एच टू ओ को बोलते हैं। और यदि मैं बात करूं वायु अंगार गैस, तो इसी को बोला जाता है वायु अंगार गैस। कैसा? वायु भाप अंगार गैस मैंने बोला ना, भाप अंगार गैस। लेकिन याद रखना प्रोड्यूसर गैस इसको नहीं बोलते हैं। प्रोड्यूसर गैस तो कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ जब नाइट्रोजन मिलता है तब बनता है। तो केवल इसका ऑप्शन आंसर होगा सी, केवल इसका ऑप्शन होगा सी, वायु अंगार गैस, जिसको हम भाप अंगार गैस के नाम से बुलाएंगे। भाप अंगार गैस या वाटर गैस के नाम से इसको बुलाया जाएगा। चलिए बेटा, तो इसका option C will be the right answer. Next question, ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम के अंदर बार बार रिपीट किया जाता है, एक नहीं जितने भी जनरल कंपटीशन के एग्जाम होते हैं सभी कंपटीशन में। परम शून्य अर्थात जिससे नीचे का तापमान जा ही नहीं सकता। आपको बताना है कि परम शून्य तापमान कितना है जिससे नीचे का तापमान जा ही नहीं सकता। तो याद रखना परम शून्य तापमान क्या जीरो डिग्री सेल्सियस या माइनस दो सौ तिहत्तर केल्विन या फिर माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस या फिर माइनस तीन सौ डिग्री सेल्सियस। तो एक बात याद रखना, ऑप्शन ये तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता क्योंकि केल्विन का टेम्परेचर कभी भी नेगेटिव में नहीं आता। केल्विन का मिनिमम टेम्परेचर होता है जीरो केल्विन, उससे कम जाता ही नहीं है। दूसरी बात, zero degree Celsius minimum temperature नहीं होती है क्योंकि नेगेटिव में भी होता है, तो ये भी ऑप्शन हमारा गलत है। अब या तो माइनस दो सौ तिहत्तर होगा या फिर तीन सौ डिग्री सेल्सियस होगा, तो ये भी नहीं होगा। Option C will be the right answer, minus minus two seventy three point one six degree Celsius. इस टेम्परेचर को बोला जाता है एब्सोल्यूट टेम्परेचर, इसी को बोला जाता है परम शून्य तापमान। परम शून्य तापमान के नाम से हम इसको बुलाते हैं क्योंकि इससे नीचे का तापमान अभी तक मौजूद नहीं है, मतलब मेजर नहीं किया गया। ठीक है, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो ग्रीन हाउस गैस वो गैस होती है जो हमारे वायुमंडल को गर्म कर देती है, जो हमारे वायुमंडल को क्या करती है बेटा? गर्म कर देती है। अब वायुमंडल को गर्म करने में सबसे पहले जिस गैस का रोल है वो कार्बन डाइऑक्साइड है, दूसरा जो गैस है वो मीथेन है, तीसरा जो गैस है वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, और चौथा जो गैस है वो नाइट्रस ऑक्साइड है, और पांचवा जो गैस है, पांचवा जो गैस है वो ओजोन है, और छठा जो गैस है वो वाटर वेपर है, वाटर वेपर या जिसे हम जलवाष्प के नाम से बुलाएंगे। तो देखो यहाँ इनमें से कौन सा नहीं है, जलवाष्प है, मीथेन है, ओजोन है, कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं है, तो option D will be the right answer. Option D जो है वो इसका बिल्कुल सही और बिल्कुल उचित आंसर है।
अगला क्वेश्चन, पसीना शरीर को ठंडा करता है क्योंकि जब भी आपके शरीर के अंदर स्वेटिंग आती है तो इसका मतलब है कि आपका शरीर ठंडक फील करना चाह रहा है, उसके लिए वो स्वेटिंग रिलीज करती है, अपने अंदर से पानी को बाहर निकालती है। आपको शीतलता क्यों फील होती है? त्वचा पर पानी की मौजूदगी शीतलता देती है। ये गलत है, हमारी त्वचा के ऊपर जो पसीना है वो कभी भी शीतलता नहीं उत्पन्न करेगी। वाष्पीकरण के लिए गुप्त ऊष्मा की आवश्यकता होती है, ये सही है। पानी की विशिष्ट ऊष्मा उच्च होती है, ये भी गलत है। पानी ऊष्मा का हीन चालक है, ये गलत है। अब आप लोगों को पता है बेटा, आप लोगों को कि वाष्पीकरण करने के लिए एक लिमिटेड टेम्परेचर की आवश्यकता होती है और वाष्पीकरण जितना जल्दी आपकी बॉडी में से हो रहा होगा वहां उतना ही जल्दी आपको कूलिंग फील होगा। जैसे एग्जाम्पल में बताता हूं कि मान लो आप बहुत तेजी से रनिंग करके आ रहे हो और बहुत तेजी से जब आप रनिंग करके आते हो तो पूरे बॉडी के ऊपर स्वेटिंग होती है और आप किसी फैन के या कूलर के पंखे के आगे जाकर के बैठ जाते हो तो बहुत ही कूलिंग फील होती है। क्यों कूलिंग फील होती है? क्योंकि आपके बॉडी के स्किन के ऊपर जो भी पानी के छोटे-छोटे ड्रॉपलेट मौजूद हैं वो ड्रॉपलेट वहां से एवोपरेट होते हैं। अब आपको पता है कि एवोपरेशन होने के लिए उसके ऊपर जो तापमान है वो ज़्यादा चाहिए, जैसे तो वहां से उस एयर के मॉलिक वहां से उस वाटर के मॉलिक्यूल्स को एवोपरेशन के लिए आपकी स्किन से कुछ टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है, इसलिए आपकी त्वचा पर कुछ ठंडक यानी कूलिंग फील होता है। आपने देखा होगा बच्चे कि किसी पेट्रोल को यदि आप अपने हाथों में रखते हो तो पेट्रोल आपको ठंडक फील होता है। क्यों? क्योंकि वो पेट्रोल जो है वो बड़ी आसानी से एवोपरेट हो जाता है। तो एवोपरेशन के लिए किसी भी सरफेस से लेटेंट हीट, गुप्त ऊष्मा की आवश्यकता होती है, जिसके कारण से आपको कूलिंग फील होता है। ठीक है बेटा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, प्रश्न संख्या दस। जब ऊष्मीय किरणें पृथ्वी से परावर्तित होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड जैसी गैसें उसे वापस अंतरिक्ष में नहीं जाने देती, जिसके कारण हमारा ग्रह गर्म होता है। और ये गैसें क्या कहलाती है? अभी मैंने बताया कि ये पृथ्वी का हमारा वायुमंडल है, ये अर्थ का हमारा वायुमंडल है, दिस इज द अर्थ, और ये अर्थ का वायुमंडल है। और वायुमंडल में कई सारी ऐसे गैसें पाई जाती है जो इस सन से आने वाली, इस सूरज से आने वाली हीट को कहती है बेटा तू आ तो जा, लेकिन तुझे बाहर जाने नहीं दूंगी। ये बार बार इधर इधर रिफ्लेक्ट होकर के रह जाती है, लेकिन बाहर वापिस नहीं जा पाती, जिसके कारण से हमारे पृथ्वी का वायुमंडल जो है वो थोड़ा सा गर्म हो जाता है। वायुमंडल जो है वो थोड़ा सा गर्म हो जाता है। लेकिन जो गैसें पृथ्वी के अंदर आकर के वायुमंडल को गर्म करती है, उसी गैस को अभी बोला था थोड़ी देर पहले green house gas, green house gas. तो option B will be the right answer, green house gas.
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, अभिक्रिया जिंक ऑक्साइड, यह है जिंक ऑक्साइड और प्लस में कार्बन। तो जिंक ने कार्बन से रिएक्ट किया तो जिंक को सेपरेट कर दिया और कार्बन ऑक्सीजन के साथ जुड़ गया। अब याद रखना कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ा है तो ऑक्सीजन का यहाँ पर क्या हुआ है, एडिशन। ऑक्सीजन क्या हुआ, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का क्या हो गया बेटे, एडिशन हो गया। अब यदि ऑक्सीजन इसके अंदर जुड़ गया है तो इसको हम बोलते हैं oxidation. The addition of oxy, the addition of oxygen is called oxidation and the removal of hydrogen is called reduction. तो ऑक्सीडेशन का मतलब होता है एडिशन ऑफ ऑक्सीजन या रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन तो यहाँ कहीं है नहीं, तो कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ रहा है तो कार्बन का ऑक्सीडेशन हो रहा है। कार्बन का क्या हो रहा है बेटा, ऑक्सिलरेटिज नहीं, दैट इज कॉल्ड ऑक्सीडेशन। इसे हम ऑक्सीडेशन के नाम से बुलाएँगे। किस नाम से बेटा, ऑक्सीडेशन हो रहा है इसका। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कांच के पात्र की जिसमें वह रखा होता है दीवार को गीला नहीं कर पाता। अब एक बात बताओ मुझे, ये कांच का एक पात्र है और इस कांच के पात्र के अंदर हमने कुछ मरकरी भर दिया है। क्या भर दिया बेटा, एच जी। एच जी बोले तो मरकरी, पारा। अब एक बात पता है कि मारा का जो, पारे का जो कोहेसिव फोर्स होता है, पारे का जो कोहेसिव फोर्स होता है वो ग्रेटर देन, वो क्या होता है, greater than is the cohesive force of glass. इस ग्लास के कोहेसिव फोर्स से कम ज्यादा होता है, इस कारण से ये आपके कभी भी कांच को गीला नहीं कर पाता। कभी भी कांच को क्या नहीं कर पाता बेटा, गीला नहीं कर पाता है। तो option C will be the right answer, पारा। अगला है जल में स्थायी कठोरता किसकी उपस्थिति के कारण होता है। तो आपको मैं बता दूँ, जो हमारे वाटर होते हैं, इस वाटर के अंदर दो प्रकार की कठोरता होती है। एक कठोरता को बोला जाता है सॉफ्ट, ठीक है, और दूसरे को बोला जाता है हार्ड। दूसरे को बोलते हैं हार्ड। लेकिन ये हार्ड भी दो तरह से होती है। हार्ड, हार्ड का मतलब क्या होता है, कठोर जल। हार्ड का मतलब क्या होता है, कठोर जल। अब यदि मैं कठोर जल की बात करता हूं तो कठोर जल दो प्रकार के होते हैं। एक होता है परमानेंट, एक होता है परमानेंट, परमानेंट यानी स्थायी कठोरता, और दूसरा होता है टेम्परेरी, और दूसरा होता है बेटा टेम्परेरी। दूसरा कैसा होता है, दूसरा होता है टेम्परेरी। तो दूसरा होता है टेम्परेरी, अस्थाई। तो परमानेंट जो होता है वो याद रखना sodium and sodium, sodium sorry sodium नहीं, कैल्शियम और मैग्नीशियम के कैल्शियम मैग्नीशियम, कैल्शियम मैग्नीशियम के क्लोराइड एंड सल्फेट के आयंस। दोबारा सुनो, कैल्शियम मैग्नीशियम क्लोराइड और सल्फेट के आयन की उपस्थिति के कारण से पानी में परमानेंट स्थायी कठोरता होती है और टेम्परेरी हार्डनेस होती है इसी कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट के सॉल्ट के कारण। किसके कारण? बाइकार्बोनेट, बाइकार्बोनेट के सॉल्ट की उपस्थिति के कारण से होती है। तो इसने कौन सी पूछा है? इसने पूछा है स्थायी कठोरता। तो सोडियम पोटेशियम के सल्फेट, मैग्नीशियम कैल्शियम के सल्फेट, मैग्नीशियम कैल्शियम के सल्फेट, सोडियम मैग्नीशियम के कार्बोनेट। सोडियम तो है ही नहीं यहाँ पर बेटा, मैग्नीशियम और कैल्शियम के बाइकार्बोनेट। तो याद रखना ये जो होगा वो परमानेंट यानी स्थायी कठोरता का कारण बनेगा और ये जो होगा वो अस्थायी कठोरता का कारण बनेगा, अस्थायी कठोरता का कारण बनेगा। तो यहां से पूछा गया स्थायी, इसलिए option B will be the right answer. B जो है बेटा वो बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ जाते हैं। गोता लगाते समय किसी गोताखोर के कान में पर्दा किस कारण से क्षतिग्रस्त हो जाता है? तो याद रखना जैसे ही पानी के अंदर, जैसे ही पानी के अंदर नीचे की तरफ गहराई में जाते हो, जैसे आप पानी में गहराई में जाते हो तो पानी का जो दाब है वो बढ़ता जाता है। पानी का दाब क्या होता है बेटा? लगातार बढ़ता जाता है। इतना ज्यादा पानी का दाब हो जाता है कि हमारी बॉडी का ब्लड और हमारे ईयर ड्रम जो होते हैं उस दाब को सहन नहीं कर पाते, उस जल के दाब को सहन नहीं कर पाते, जिसके कारण से हमारे कान क्षतिग्रस्त हो जाते हैं या हमारा दम घुट करके हमारी मृत्यु हो जाती है। तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती है ना उच्च वायु दाब के कारण, ऊपर तो अंदर तो वायु दाब है ही नहीं, उच्च जल दाब के कारण, जल की हाई हाई वाटर प्रेशर के कारण से ऐसी घटना घटती है। अगला प्रश्न, विद्युत अपघटनी सेलों में ग्रेफाइट का उपयोग क्यों होता है? तो याद रखना विद्युत अपघटनी सेलों में ग्रेफाइट का उपयोग क्यों होता है? तो सबसे पहले जब भी हम ग्रेफाइट की बात करते हैं तो graphite is the good conductor of electricity, graphite is the good conductor of good conductor of electricity, good conductor of electricity. Graphite जो है वो इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर है। क्यों? तो पूछा जाए तो बोलना due to, due to free electron, मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण से, फ्री इलेक्ट्रॉन के होने के कारण से इलेक्ट्रिसिटी को गुड कंडक्टर, ग्रेफाइट को गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी बोला जाता है।
तो आपने सेल्स तो देखे होंगे, बैटरियां तो देखी होगी। तो हमारी ये बैटरियां, इस बैटरी को एक पॉइंट को बोला जाता है प्लस और दूसरे को बोलते हैं माइनस। इसके बीच में एक लंबी सी रॉड डली हुई होती है, वो आप लोग देख लेना, और नहीं देखे तो मैंने इसका एक प्रैक्टिकल किया हुआ, ग्रेफाइट को दिखा करके दिखाया हुआ है। तो आप क्या करना है, इस पे Science with Rohit Sir के ऊपर आप जाना, इसके किसके अंदर, तो आप यहाँ पर जाना इसके शॉर्ट्स में, और शॉर्ट्स में जाने पर आप सर्च करना है उसके अंदर, ठीक है, कि ग्रेफाइट्स। तो ग्रेफाइट जैसे सर्च करोगे तो वो आ जाएगा आपको शॉर्ट्स के अंदर, जहां मैं अच्छी तरीके से दिखा चुका हूँ। तो ग्रेफाइट्स को यहाँ क्यों यूज किया जाता है इलेक्ट्रोड्स के रूप में? Why? Because it is the good conductor of electricity. तो ग्रेफाइट कोमल होता है इसलिए ये गलत है। ये ग्रेफाइट होगा बच्चा, ग्रेफाइट कार्बन के परमाणु की परतों से बनता है इसलिए नहीं बेटा, ये भी गलत। यहाँ भी ग्रेफाइट होगा। ग्रेफाइट अधिकांश रसायनों के प्रति निष्क्रिय होता है, नहीं बेटा ये भी गलत। ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है, बिल्कुल सही। Graphite is the good conductor of electricity, graphite electricity का गुड कंडक्टर है इसलिए ऐसा किया जाता है। नेक्स्ट, ये भी क्वेश्चन 15 ही है, 15 ही है, 16। धोने का सोडा किस नाम से प्रचलित है? धोने का सोडा, या हम इसे बोलते हैं धावन सोडा। हम इसे कौन सा सोडा बोलते हैं? धावन सोडा। तो धावन सोडा का मतलब है सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, बट इसे हम सोडियम कार्बोनेट के नाम से बुलाते हैं। कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट का फार्मूला ये होगा, और कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है वो चूना पत्थर होता है। वो क्या होता है? चूना पत्थर, जिसका प्रयोग किया जाता है चूने के निर्माण में। तो ये तो हो गया गलत। Magnesium carbonate M G C O three, इसका भी यूज नहीं होता है बेटा, ये भी हमारा गलत है, ये भी हमारा गलत है। Sodium carbonate N A two C O three, this is the right answer. Potassium carbonate K N O three, ये भी हमारा क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। तो option C will be the right answer. C जो है बेटा इसका बिल्कुल सही जवाब है सोडियम कार्बोनेट। सोडियम कार्बोनेट। पादपों में प्रकाश संश्लेषण के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी गैस रिलीज होती है? अब पादपों में, प्लांट्स में आप सभी लोगों ने देखा होगा कि हमने ये कार्बन डाइऑक्साइड और हमने पानी मिलाया और पौधे फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन करते हैं। किसकी? क्लोरोफिल, क्लोरोफिल, क्लोरोफिल की उपस्थिति में और प्लस में सूर्य के प्रकाश, सन की लाइट की उपस्थिति में अपना भोजन बनाते हैं। जिस भोजन है C six H twelve O six glucose है, प्लस में इसके साथ एच टू ओ और प्लस में इसके साथ ओ टू रिलीज होती है। क्या रिलीज होती है? O two. तो क्वेश्चन में पूछा गया कि पादपों में प्रकाश संश्लेषण के दौरान निम्नलिखित गैसों में से कौन सी एक गैस निकलती है? तो कौन सी गैस निकलती है बेटा? O two, oxygen. तो B will be the right answer, oxygen. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 सेम है। क्वेश्चन नंबर 18, फोटोग्राफी में स्थायीकर फिक्सर, ठीक है, के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? In photography what is the chemical use to fixer developer?
फोटोग्राफी में फोटो को साफ करने के लिए, क्लियर करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, रटना पड़ेगा, सोडियम थायोसल्फेट। किसका? Sodium thiosulphate. और यदि आपसे कभी भी ब्लैक एंड व्हाइट फोटो की बात की जाए, कौन से फोटो की? ब्लैक एंड व्हाइट फोटो की बात की जाए, तब याद रखना उस समय उस समय सिल्वर ब्रोमाइड का यूज किया जाता है। किसका? सिल्वर ब्रोमाइड। कलर्ड फोटो के अंदर सोडियम थायोसल्फेट, और पहले जो पुराने समय में ब्लैक एंड व्हाइट फोटो खींचा जाता था उस फोटो को क्लीन करने के लिए सोडियम सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग किया जाता था। ठीक है, चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, बारूद बनाने में निम्नलिखित में से किस एक का इस्तेमाल होता है? तो याद रखना बारूद, बारूद बनाने में किसका इस्तेमाल होता है? तो बारूद बनाने में मैग्नीशियम सल्फेट नहीं, पोटेशियम नाइट्रेट नहीं, सोडियम स्ट्रेट, सोडियम स्ट्रेट नहीं, पोटेशियम नाइट्रेट होगा, सोडियम स्ट्रेट नहीं, कैल्शियम सल्फेट नहीं। तो पोटेशियम का मतलब K N O three potassium nitrate, जिसको चिल्ली साल्ट पीटर के नाम से भी बुलाया जाता है। किस नाम से? चिली सॉल्ट पीटर के नाम से भी इसे बुलाया जाता है। ये एक प्रकार का एक्सप्लोजिव आइटम्स है। इसके विस्फोटक होने का कारण इसके अंदर पोटेशियम की उपस्थिति का होना है। तो और इसका प्रयोग किया जाता है क्या? तो गन पाउडर के निर्माण में। किसके? गन पाउडर, जो गन पाउडर होता है उस गन पाउडर के निर्माण में भी हम इसका यूज करते हैं। ठीक है, इसके अलावा कुछ विस्फोटक पदार्थ बनाने में हम इसका यूज करते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा potassium nitrate, option B. Option B. पानी में साबुन और डिटर्जेंट की मैल दूर करने की क्रिया किसके निर्माण द्वारा होती है? आपको पता है कि ये पानी है और पानी के अंदर आपने डिटर्जेंट मिला दिया है। जब पानी में डिटर्जेंट मिलाओगे तो ये दोनों मिल करके इसके अंदर मिसेल्स, इसके अंदर मिसेल का निर्माण करेगी। मिसेल बोले तो झाग, इसको हम बोलते हैं झाग। और उस झाग के निर्माण होने के कारण से हमारे कपड़े की गंदगी साफ हो जाती है। तो जिस साबुन में या जिस डिटर्जेंट में जितना ज्यादा झाग उत्पन्न होता है उसकी क्लीननेस उतनी ही अच्छी होती है, उतनी ज्यादा होती है। अगला क्वेश्चन नंबर 21, इस 21वें क्वेश्चन के अंदर हमें मैचिंग मैचिंग खेलना है। बचपन में आप लोग बहुत ही मैचिंग खेलते होंगे। सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, दूसरा इसके बाद क्या लिखा गया है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, यह है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इसके बाद acetic acid C H three C O O H, उसके बाद हाइड्रोक्लोरिक एसिड एच सी एल। अब पता है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड सबसे प्रबल है, तो इसका मतलब डी के साथ क्या जुड़ गया बेटा? एक जुड़ गया। अब दूसरा हम देखें सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड क्षारक बेस या क्षार अल्कीय, क्षार अल्कीय, क्षार अल्कीय का मतलब क्या होगा?
क्षार अल्कली और क्षार बेस। तो यहाँ से देखो भाई, और, और देख लेते हैं दूसरा एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड कैसा होगा? क्षीण, क्षीण अम्ल होगा एसिटिक एसिड। तो याद रखना सी के साथ क्या हो जाएगा बेटा? तीन। अब देखो मैचिंग करके देखो, डी के साथ वन और सी के साथ थ्री किसके अंदर है? डी के साथ वन, सॉरी हाँ डी के साथ वन यहाँ भी है और डी के साथ वन इसमें भी है, तो ये दोनों तो हमारे रॉन्ग हो गए। लेकिन सी के साथ क्या चाहिए? थ्री। अब सी के साथ थ्री इसमें तो नहीं है, तो ये हो गया रॉन्ग। सी के साथ थ्री इसमें है, तो option B will be the right answer. तो कहने का मतलब है सोडियम हाइड्रोक्साइड एक प्रकार का एल्केलाई एलिमेंट है, क्योंकि ये एल्केलाई ग्रुप से जोड़ता है, जो अभी हेलिना का रब से फरियाद मैंने आपको बताया था, हेलीना का रब से, रब से फरियाद, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। ठीक है, तो यहाँ पर ये सारे के सारे एल्केलाई मेटल हैं और इन्हीं को बोला जाता है एल्केलाई मेटल। ठीक है बेटा, तो option B will be the right answer. Next question, अगला, अगले क्वेश्चन की तरफ अब हम बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे बेटा सभी लोग। क्वेश्चन है 22, हीरे की अपेक्षा ग्रेफाइट उष्मा और विद्युत का बहुत अच्छा चालक है, इसका क्या कारण है? आपको बताना है कि हीरा जो होता है वो bad conductor of heat and electricity, but जो ग्रेफाइट होता है वो good conductor of heat and electricity. तो इसके क्या कारण है? तो सबसे पहले इसका मेन कारण है sp2 संकरण sp3 hybridization के कारण से नहीं बेटा, हीरे की अपेक्षा ग्रेफाइट, क्योंकि देखो sp3, sp3 hybridization diamond का होता है, ये किसका होता है? डायमंड का। और sp2 hybridization ये किसका होता है बेटा? ये ग्रेफाइट का होता है। ये किसका होता है? ग्रेफाइट का। तो याद रखना डायमंड जो होता है वो थ्री डी स्ट्रक्चर में होता है और ये जो होता है वो टू डी स्ट्रक्चर में होता है। तो याद रखना इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स फ्री होते हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन्स फ्री होते हैं बट इसमें इलेक्ट्रॉन्स फ्री नहीं होते हैं, जिसके कारण से याद रख लेना हीरे के अंदर तो कभी भी इलेक्ट्रिसिटी और हीट कभी भी पास नहीं होता है, बट ग्रेफाइट के अंदर इजीली पास हो जाता है। किस कारण से? तो बोलना ड्यू टू sp3 hybridization. हीरे के अंदर sp3 hybridization होता है, इसलिए वो बैड कंडक्टर ऑफ हीट और इलेक्ट्रिसिटी माना जाता है। अगले प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से कौन से इलेक्ट्रॉन के गुण हैं? इलेक्ट्रॉन के गुण बताने, इलेक्ट्रॉन कैथोड किरण का अवघटक है, बिल्कुल सही बेटा, इलेक्ट्रॉन की खोज कैथोड रेज एक्सपेरिमेंट के माध्यम से की गई थी, तो ऑप्शन 1 जो है वो बिल्कुल सही है। इलेक्ट्रॉन ऋणात्मक आवेश वाला कण है, बिल्कुल सही बेटा, इलेक्ट्रॉन के ऊपर माइनस वन चार्ज होता है जो आपको पता होगा। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान के बराबर है, ये जरासर झूठ है, बिल्कुल गलत है। इलेक्ट्रॉन विद्युत क्षेत्र द्वारा विक्षेपित होता है, ये भी सरासर गलत है। तो ऑप्शन वन एंड टू यानी ए में है, तो हमारा ए ही इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, धातुओं को एक साथ वेल्ड करने के लिए उसको उच्च ताप की आवश्यकता होती है, ऐसा उच्च ताप किसके दहन से होता है? तो याद रखना हाई टेम्परेचर प्रोड्यूस करना होता है क्या करने के लिए? लोहे की चीजों को, आयरन को वेल्ड करने के लिए, आयरन की चीजों को जोड़ने के लिए। और ऐसी हीट जनरेट करने के लिए हम यूज करते हैं एसीटिलीन, एसीटिलीन के साथ ऑक्सीजन। तो इसको बोला जाता है ऑक्सी एसीटिलीन, क्योंकि बिना ऑक्सीजन के कोई भी गैस जल नहीं सकती। तो ऑक्सीजन में एसीटिलीन का यूज किया जाता है। Option A will be the right answer. Next, और ये हमारा आज का अंतिम प्रश्न है दोस्तों, बरही मंडल में निम्नलिखित में से कौन सी गैस पाई जाती है? तो आपको पता है कि पृथ्वी को कई सारी लेयर में बांटा गया। सबसे पहली जो लेयर होती है वो मैं बता देता हूं। सबसे पहले को बोला जाता है क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल। दूसरे को बोला जाता है समताप मंडल, समताप मंडल। और तीसरे को बोला जाता है, तीसरे को बोला जाता है मध्य मंडल, मध्य मंडल, मध्य मंडल। और उसके बाद चौथे को बोला जाता है आइनोस्फीयर यानी आयन मंडल, आयन मंडल। और सबसे लास्ट में जो होता है बेटा आयन मंडल। और जो सबसे लास्ट में होता है उसको बोला जाता है एक्सोस्फीयर। एक्सोस्फीयर का मतलब बरही मंडल, बरही मंडल। और ये जो बरही मंडल है इसके अंदर केवल और केवल हाइड्रोजन और प्लस हीलियम, ये दो गैसें पाई जाती है। बट हाइड्रोजन और हीलियम इन दोनों में से किसकी क्वांटिटी ज्यादा होती है? तो केवल और केवल हाइड्रोजन की क्वांटिटी ज्यादा होती है। किसकी? हाइड्रोजन की। तो ऑप्शन ए जो है इसका वो बिल्कुल सही जवाब होगा। तो बेटा इन 25 प्रश्नों को बहुत ही मेहनत से मैंने तैयार किया है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही सफिशियंट होंगे। तो आप सभी बच्चे पूरी वीडियो को यदि देखे होंगे तो कोई भी क्वेश्चन से यदि आप लोगों का डाउट है तो बेटा आप तुरंत उसको कमेंट करके मुझे बताएंगे, और ये वीडियो कैसी लगी उसका भी कमेंट करके आप जरूर बताएंगे। इसके साथ साथ एक और दूसरी बात बेटा मैं आप लोगों को बताता हूं कि आप सभी बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास इस सेशन को शेयर करेंगे ताकि वो बच्चे भी इसका लुत्फ उठा सकें और इन प्रश्नों को इजीली और आसानी तरीके से सॉल्व कर सकें। तो सभी बच्चों को जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखेंगे।